है एब्रिवन गुड अफ्रनून एंड वेल्कम बैक टू माई चैनल शुभमिता ब्लॉग्स के एक और ने ब्लॉग में आप सभी लोग का स्वागत है तो आज हम लोग जा रहे हैं एक गाउ में हमारे घट से आट नौ किलोमेटर दूर पड़ता है तो वहां जा रहे हैं चली मामी और वह साथ में बड़े हुए मामी बोल रही थी कि उनके बगल में जस्ट उनका घर था तो दोनों के बीच में बहुत जादा दोस्ती थी तो उनका वह जब भी आती है ना मामी तो हम लोग जाते हैं उनके घर पर मिलने के लिए पिछले साल भी जब आई थी ना तब भी हम लोग गए थे और आज देखिए साथ में जा कॉन रहा है मेरे हभी जा रहे हैं काफी दिनों बाद वो घर से निकल रहे हैं जैसे मैक्जिमम अभी तक जहां भी गई हूँ आप लोग ने दिखाऊगा कि वो कहीं नहीं जाते हैं तो आज पापा नहीं जा रहे है पापा को घर पे काम है क्योंकि घर पे काम चल रहा है तो उस वज़े से वो घर पे हैं और आज जा रहे हैं मेरे हभी यह है मामा का बेटा और शंक का मामा तो शंक का सबसे छोटा मामा अभी यही है इसके और शंक के बीच मेना बस कुछी मेनों का डिफरेंस है इसका जो ज कि अधिन निए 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 तो दोनों कितने प्यारे लग रहे है ना यह सो चुका है अभी मामा गए है कुछ फुरुट्स खरीदने के लिए उन लोगों के लिए आज ना काफी दिनों बाद निकल रहे हूं घर से तो काफी अच्छा लग रहा है तो बीच बीच में ऐसा अगर गुमने का मौका मिले ना तो माइन एक दम फ्रेश सा हो जाता है आज हमारे मार्केट में यह प्लम मिल रहा था एक्छली काफी दिनों बाद देखके ना बहुत अच्छा लग रहा था कि नहीं कोई पहाड काफी दिनों बाद खाने को मिलेगा अभी देखा था ना हम लोगों ने तो मैंने बोला मामा से मम्मी को भी बहुत पसंद है यह फ्रूट मम्मी जैसे साजान पूल में बड़ी हुई है तो वहाँ भी मिलता था मम्मी बोल रही थी कि मैंने बहुत है बहुत अच्छा लगत है तो आज वह भी बहुत दिनों बादी खा रही है इतना साल बाद खा दी हूं चार साल शादी से पहले खाया था क्योंकि यह मिलता नहीं है ना जेगा गाउसाइब को गूमने चलो ना तो कुछ अच्छा लगे ना लगे बट यह लास्ता बहुत सुंदर लगता है अब हम सब लोग बैट के खा रहे हैं समोसा यह हमारा स्टाटर है और यह इस्पेशली जमाई जी ने बनाया है हम लोगों के लिए गरम गरम समोसा और इसका फ्लेवर ने एकदम कलकत्ता जैसा है जैसे कलकत्ता पे बनता है ना बहुत तेस्टी था समोसा यहां पे ना मेरा और ममी का कुछ डिसकशन चल रहा था एक्चली ममी बोले थी मेरी लिप्स्टिक छूट गई तो मैंने वहला ममी इटेंशन मत लो मैं लेकर आई हूं लिप्स्टिक और यहां पे मामा और भांजे का तो यहां पे चलता ही रहता है यह दोनों एकदम नौटंगी करते ही रहते दोनों जब भी साथ में रहते हैं घर के पीछे वाले हिचसे में कुछ-कुछ सबजिया लगाई हुई है तो यहां पे काफी सारी हरी मिर्च हुई है और यहां पे हैं पोई साग बोलते हैं हमारे महां पे तो वह भी लगाया हुआ है और यहां पे काफी सारे पपीते पेड़ में लगे हुए है यहां पे जम स्पेशल मैन्यू है आज चिकन, चिकन के साथ पीठा, हमारे मापना चावल के आठे से एक पीठा वनाया जाता है, जिसको चितोई पीठा बोलते हैं, यह काचछी पीठा बोलते हैं, एक और भाबी है, तो उनके घर आए घुए हैं अभी हम, वो हमको लेके आ ये सब को, तो जो भाईया है वह हम लोग लेना भी फ्राइब ममोज लेक्टा आए बोल रहे थे कि बहुत टेस्टी बनाते हैं तो हम लोग ने बहुत मना किया लेकिन उसके बाद भी वह लेक्टा आए लुए यह, बड़ एनी उसके बाद आए बहुति ही भगुत स्देश कि बहुत सिन्पना सिर्द मेरे कि अर आए कि बर्भों आनी में होग भुति ऑदो, आप जो हम जो हम लिए बड़ पलके बढ़ना कि अरा ओंडiden श्या además मैत है। कि यहां पर आके देखा तो सब कुछ रेडी था चिकन बन चुका था और जो पीठा है वो गरम गरम बना के सर्फ कर रही थी एक्चली बहुत अच्छा लगता है यह चिकन के साथ पेठा और मेरी बेहन को भी बहुत जादा पसंद है तो जब मैं खा रही थी न मेरे को उसकी मैं बढ़ी बेधा रही थी क्योंकि उसका यह पीठा है न उसका इतना फेबरेट है मुझे मतलब पसंद है उतना नहीं है उसको पसंद अगर यह मिल जाए तो और कुछ नहीं होता है उसको मेरा पेट इतना भर मोमोज्स और वह समौसा खाके अच्च्छा और अभी नहां गर पे आके देखा तो पापा मटन लेके आये थे हांडी खरीद के लेके आये थे कि आज रात में हांडी मटन बनाएंगे मामा कल चले जाएंगे ना इसलिए आज रात में स्पेशल हांडी मटन बनने वाला है तो सब लोग अभी आते ही लग चुके हैं प्रिपरेशन करने में और मटन के लिए सारे मसाले वगरा प्रिपेर हो करे हैं मैंने अभी फटाफट से आके ना वो सब प्रिपेर कर लिया था और अभी आज पापा कुकेंग करने वाले हैं क्योंकि पापा के हाथों का हांडी मटन मतलब इतना अच्छा लगता है ना इतना टेस्टी बनाते हैं और काफी दिनों बाद पापा बना रहे हैं मैं अभी ब्लॉक के स्टाटिंग में बोल रही थी ना कि हम लोग का घर पे काम चल रहा है तो घर पे ना अभी जो छट पे हैं वहां पर कर्टरंस लगाएं पापा ने टिन का लगाया उपर और अभी काफी सारा कुछ बाकी है पापा का बहुत दिनों से शौक था कि छट मतलब लगवाएं और आज हम लोग मिलके यहीं पर पिकनिक कर रहे हैं सब लोग एकदम पिकनिक वाली फीलिंग आ रही है और काफी सारी लाइट्स भी सेट की हुई है पंखा भी सेट किया हुआ है मेरे हाबी जैसे मटन मगर पकड़ते नहीं है न चिकन मगर तो उनको बड़ा अक्वर्ड सा लग रहा था फिर मामी आई और मामी ने मटन डाला हांडी में चट पे निम्बू का पत्ता देखके न मामी को बहुत मन कर रहा था कि इमली के साथ उसको मैश करके हमारे पर खाते है बड़ा अच्छा लगता है हरी मिर्च नमक और निम्बू का पत्ता उसको मैश करके खाओ और आज सब लोग चट पे साथ में बैटके खाना का रहे है एकड़म पिक्निक वाली फिलिंग आ रही है बहुत अच्छा रहा आज का दिन आई होप आप सभी लोगो को भी आज का ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कू बहुत ज्यादा टेस्टी बना था सभी लोग बोल रहे थे मामा को भी बहुत ज्यादा पसंद आया था और बाकी सभी लोगों को भी तो आज तो एकड़म सब ने बहुत मन से खाया और बहुत मज़ा किया हम लोगोंने